नमस्कार, स्वागत है सभी anganbadi बहनों का आज के इस नए वीडियो में। मैं रितेश कुमार। तो जैसा कि आप सभी anganbadi बहनें काफ़ी समय से पोषण ट्रैकर ऐप पर काम कर रही हैं और आप सभी को पोषण ट्रैकर ऐप पर काम करने के लिए जोर भी दिया जा रहा है कि सभी लोग पोषण ट्रैकर ऐप पर जो आधार सीडिंग है, मोबाइल वेरिफिकेशन है या फिर ग्रोथ मॉनिटरिंग जो भी कार्य है आपको पोषण ट्रैकर ऐप पर लगातार करवाए जा रहे हैं। तो हो सकता है कि आने वाले टाइम में आपको पोषाहार की जो राशि है या पोषाहार है वो पोषण ट्रैकर ऐप के हिसाब से ही दिया जाए। तो इसी के संबंध में icds विभाग की तरफ से एक लेटर जारी किया गया है, जिस लेटर में anganbadi सेविकाओं को कुछ निर्देश दिए गए हैं। उन निर्देशों का आप सभी anganbadi सेविकाओं को पालन करना है। तो आइए जानते हैं इस लेटर में क्या-क्या निर्देश दिए गए हैं। जैसे कि आप हमारे स्क्रीन पर देख पा रहे हैं कि 16/12/2021 को एक लेटर जारी किया गया था, जिस लेटर की संचिका संख्या है 6177। इस लेटर को जारी करने वाले हैं निदेशक icds निदेशालय बिहार पटना की तरफ से ये लेटर जारी किया गया है। सेवा में सभी जिला प्रोग्राम पदाधिकारी बिहार, यानी पूरे बिहार में इस लेटर को जारी किया गया है। पे जो लेटर का विषय दिया गया है आप लोग यहाँ से क्लियरली समझ पाएंगे। पोषण ट्रैकर एप्लीकेशन में 100% लाभार्थियों का आधार जोड़ने के संबंध में, यानी आधार सीडिंग का जो कार्य है वो आपको पोषण ट्रैकर ऐप में 100% कर लेना है। इसी के हिसाब से जो आने वाला समय है उस समय में आपको पोषाहार दिए जाएंगे। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी anganbadi बहनों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि वीडियो आप सभी anganbadi बहनों को पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को अन्य anganbadi बहनों के साथ शेयर जरूर करें। आइए बढ़ते हैं इस लेटर में। महाशय, महिला एवं बाल विकास मंत्रालय भारत सरकार का पत्रांक, ये पत्रांक संख्या दिया गया है। यहाँ पे देख सकते हैं दिनांक 30 नवंबर 2021 को पत्र प्राप्त हुआ है, जिसमें निम्नलिखित निर्देश दिए गए हैं। तो इसका जो पत्र है वो 30 नवंबर को प्राप्त हुआ है और इसमें कुछ निर्देश दिए गए हैं। आइए हम जानते हैं। तो, तो देखिए यहाँ पे पहले नंबर में दिया गया है, पोषण ट्रैकर एप्लीकेशन में वंचित या छूटे हुए सभी लाभार्थियों को अनिवार्य रूप से anganbadi सेविकाओं से जुड़वाना सुनिश्चित कराएं। तो पोषण ट्रैकर एप्लीकेशन में जितने भी लाभार्थी अभी छूट गए हैं उनका रजिस्ट्रेशन नहीं हुआ है, तो anganbadi सेविकाओं से उनका रजिस्ट्रेशन कराना सुनिश्चित कराया जाएगा। सेकंड में दिया गया है, anganbadi सेविकाओं द्वारा सभी लाभार्थियों के आधार को पोषण ट्रैकर एप्लीकेशन में जोड़ने का कार्य 100% कराना सुनिश्चित कराएं। तो जिनका आधार पोषण ट्रैकर ऐप में नहीं जुड़ा है तो सेविकाओं से ये बोला जा रहा है कि आप लोग जल्द से जल्द सभी लाभार्थियों का आधार जोड़ना सुनिश्चित करें। पुनः एक बार स्मरण कराना है कि महिला एवं बाल विकास मंत्रालय भारत सरकार द्वारा पोषण ट्रैकर एप्लीकेशन के आंकड़ों का डेटा आंकड़ों के डेटा के आधार पर एसएनपी एवं डब्ल्यूबीएनएम के अंतर्गत अनाज व राशि आवंटित किया जाएगा। यहाँ पे देख सकते हैं क्लियरली लिखा गया है कि पोषण ट्रैकर ऐप के जो भी लाभार्थी हैं उनके जो भी आंकड़े हैं उस आंकड़ों के हिसाब से अनाज व राशि आवंटित किया जाएगा। उक्त के आलोक में निर्देश है कि पोषण ट्रैकर एप्लीकेशन में सभी लाभार्थियों को जोड़ने के कार्य को सुनिश्चित कराएं ताकि भविष्य में कोई लाभार्थी icds के सेवाओं से वंचित ना रहे। साथ ही वैसे लाभार्थी जिनका आधार अभी तक पोषण ट्रैकर एप्लीकेशन में नहीं जोड़ा गया है उन्हें मिशन मोड में जोड़वाना सुनिश्चित कराएं। तो जिनका भी अभी तक आधार सीडिंग नहीं हुआ है तो उन सभी लाभार्थियों का आधार सीडिंग आप लोग शत प्रतिशत पोषण ट्रैकर ऐप में जोड़ना सुनिश्चित करें। ये देख सकते हैं विभाग की तरफ से ये लेटर आ चुका है कि सभी लाभार्थियों का आधार सीडिंग करना है। यहाँ पे देख सकते हैं कि डिस्ट्रिक्ट वाइज जो बेनिफिशरी हैं उनका रिकॉर्ड यहाँ पे दिया गया है। ये जो रिकॉर्ड है सोलह बारह दो हज़ार इक्कीस तक का रिकॉर्ड है कि किन जिलों में कितने लाभार्थियों को अभी तक जोड़ा गया है, टोटल बेनिफिशरीज कितने हैं, टोटल लैक्टेटिंग मदर कितने हैं, प्रेग्नेंट वुमेन कितने हैं, चाइल्ड कितने हैं और एडोलसेंट गर्ल्स कितने हैं। यहाँ पे देख सकते हैं टोटल डिस्ट्रिक्ट यहाँ पे दिया गया है, सभी डिस्ट्रिक्ट में कितने लाभार्थियों को पोषण ट्रैकर ऐप में जोड़ा गया है। यहाँ पे आप लोग इसका डाटा यहाँ से चेक कर सकते हैं। तो कहने का मतलब है कि जो भी लाभार्थी हैं उनका आधार सीडिंग आपको शत प्रतिशत कर लेना है। हो सकता है कि आगे चलकर जो भी पोषाहार की राशि है या फिर पोषाहार है इसी पोषण ट्रैकर एप्लीकेशन के हिसाब से आप सभी को दिए जाएंगे। तो उम्मीद करता हूं कि आप सभी anganbadi बहनों को आज की ये वीडियो पसंद आई है। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें तथा इस वीडियो को अन्य anganbadi बहनों के साथ शेयर जरूर करें। मिलते हैं फिर किसी नए टॉपिक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए आप सभी का हमारे साथ बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।